तो गाइस मेरी गर्लफ्रेंड ग्वेन के साथ थीम पार्क आने का कुछ अलग ही मजा है। अभी हम लॉस सेंटोस के बीच के थीम पार्क पर आए थे और अभी हम इस जायंट व्हील में गए, बहुत ही ज्यादा मजा आया।
अरे मुझे तो रोलर कोस्टर में ज्यादा मजा आया था।
रोलर कोस्टर अच्छा था पर मैं थोड़ा डर गया था।
हाँ तुम तो कैसे चिल्ला रहे थे, आ मुझे बचाओ मुझे बचाओ।
अरे अब मैं क्या करूं, मुझे रोलर कोस्टर में बहुत ही ज्यादा डर लगता है। पर गाइस ग्वेन के साथ जहां पर भी मैं जाता हूं मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आता है।
मुझे भी बहुत ही ज्यादा मजा आता है तुम्हारे साथ। अरे स्पाइडी मुझे बर्गर खाना है, चलो ना बर्गर खाने चलते हैं।
हाँ चलो चलो, साथ में बर्गर खाएंगे।
हा हा हा, मेरे बिना बर्गर खाओगे? स्पाइडरमैन मैं आ चुका हूँ तुम्हें खत्म करने।
ये क्या, राइनो? राइनो को तो मैंने पांच साल पहले मार दिया था, ये फिर से कैसे आ गया?
हा हा हा, सब बदल चुका है, अब मैं नॉर्मल राइनो नहीं रहा। मेरे अंदर खतरनाक खतरनाक पावर्स आ चुकी है। मैं इस पूरे पूरे लॉस सेंटोस को खत्म करने आया हूँ, पर मैंने सोचा सबसे पहले मैं तुम्हें खत्म करूंगा।
अरे स्पाइडी ये क्या चल रहा है?
तुम टेंशन मत लो ग्वेन, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा।
ओ, लगता है ये तुम्हारी बीवी है।
अरे बीवी नहीं, गर्लफ्रेंड है।
गर्लफ्रेंड है फिर तो और भी अच्छा है। मैंने सोचा था मैं तुम्हें मारूंगा, पर तुम तो पहले से ही बहुत ही मोटे और भद्दे हो चुके हो। तुमको मारने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड को लेकर जा रहा हूँ स्पाइडरमैन।
स्पाइडी स्पाइडी मुझे बचाओ।
अरे ग्वेन को छोड़ दो।
अब ये ग्वेन को मैं जब ही छोड़ूंगा जब तुम मुझे हराओगे। और तुम इतने ज्यादा मोटे हो, मुझे नहीं लगता तुम मुझे अभी हरा सकते हो। तो जाओ एक अच्छे स्पाइडरमैन बनकर आओ, और अगर तुमने मुझे हराया तो ग्वेन को ले जाना। हा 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 हा।
स्पाइडी स्पाइडी मुझे बचाओ।
राइनो ग्वेन को छोड़ दे, ग्वेन को छोड़ दे। <coughs> अरे काइजर ये क्या हो गया? वो राइनो का बच्चा तो ग्वेन को लेकर चला गया। अरे मैं तो भाग भी नहीं पा रहा, मैं कितना ज्यादा मोटा हो चुका हूँ। मैंने तो ये देखा ही नहीं, इतने टाइम से ना मैं किसी से लड़ा हूँ और मैं स्पाइडरमैन से मोटा मैन बन चुका हूँ।
इधर आओ इधर आओ स्पाइडरमैन।
अरे क्या हो गया?
मैंने अभी अभी देखा राइनो तुम्हारी गर्लफ्रेंड को लेकर चला गया और तुम कुछ नहीं कर पाए।
अरे हाँ मैं क्या करूं, मेरी हालत बहुत ही ज्यादा खराब है, मैं पहले जैसा स्पाइडरमैन नहीं रहा।
मुझे देख के बहुत ही बुरा लगा। एक बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मेरी गर्लफ्रेंड को पुलिस उठा कर ले गई।
क्या? क्यों?
अरे वो चोर थी ना, इसलिए उसने चोरी करी थी, इसलिए उसको पुलिस उठा कर ले गई। पर मैं तुम्हारे साथ ऐसा नहीं होने दूंगा। अगर तुम ग्वेन को बचाना चाहते हो उस राइनो से, तो इस मशीन को अपने अंदर लगा लो और फिर तुम अपग्रेड हो जाओगे।
क्या इस मशीन से मैं अपग्रेड हो सकता हूँ?
हाँ, ये मशीन बहुत खतरनाक है। अगर तुमने इसको अपनी बॉडी से अटैच किया तो तुम अपग्रेड हो सकते हो और फिर तुम अपनी गर्लफ्रेंड को बचा सकते हो।
क्या? ये तो मुझे जल्दी से ट्राई करना चाहिए।
अरे करो करो, ट्राई करो।
और गाइस हम यहाँ देख सकते हो मैं इस मशीन से यहाँ पर कनेक्ट हो चुका हूँ और ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मुझे बचाओ।
और गाइस ये क्या आप देख सकते हो, मैं तो अपग्रेड हो चुका हूँ एक स्पाइडर रोबोट में। ये तो बहुत ही खतरनाक है, ये तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है।
मैंने बोला था ना स्पाइडरमैन, तुम अपग्रेड हो जाओगे।
अरे थैंक यू अंकल, बहुत बहुत शुक्रिया। अब तो मैं उस राइनो के बच्चे को नहीं छोड़ने वाला।
रुक जाओ।
अरे क्या हो गया?
अरे स्पाइडरमैन, ये तो रोबोट लेवल वन है, तुम्हें और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा अगर तुम राइनो को हराना चाहते हो तो।
क्या और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा?
इस स्पाइडरमैन रोबोट लेवल वन से तुम राइनो को नहीं हरा पाओगे। अगर तुम्हें राइनो को सच में हराना है तो तुम्हें और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा एक खतरनाक से स्पाइडरमैन में, और उसके लिए तुम्हें कम से कम वैसी चार मशीन्स और चाहिए होगी।
क्या वो मशीन कहां पर मिलेगी, मुझे जल्दी से बताओ।
अगर तुम्हें और मशीन्स चाहिए तो तुम्हें खतरनाक खतरनाक चैलेंजेस करने पड़ेंगे। क्या तुम तैयार हो?
मैं तैयार हूँ, मैं ग्वेन को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। मैं सारे के सारे चैलेंजेस करूंगा। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग अपग्रेड हो चुके हैं खतरनाक से स्पाइडरमैन रोबोट में। पर गाइस ये स्पाइडरमैन रोबोट की लेवल वन है। अगर हमें ग्वेन को बचाना है राइनो से तो हमें और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा। तो फटाफट से चलते हैं और भी खतरनाक स्पाइडरमैन में अपग्रेड होते हैं। तो गाइस वो मशीन तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। तो हम उस मशीन को ढूंढते ढूंढते अभी यहाँ पर आ चुके हैं। ये क्या चल रहा है? हमें ये तो मशीन को उड़ाने वाले हैं। रुक जाओ, अरे अंकल रुक जाओ, कौन है? अरे रुक जाओ रुक जाओ, प्लीज प्लीज मशीन को मत उड़ाना, रुक जाओ।
अरे कौन है, मुझे कौन परेशान कर रहा है? हट जाओ, मैं इस मशीन को फोड़ने वाला हूँ।
अबे ये तो बच्चा है। अरे बच्चे इस मशीन को क्यों फोड़ रहा है? ये मुझे चाहिए।
अरे ये मेरी मशीन है, मैं आपको क्यों दूं?
अरे बच्चे प्लीज मुझे ये मशीन की बहुत ज्यादा जरूरत है, प्लीज दे दे।
नहीं दूंगा, निकल जाओ यहाँ से वरना मेरे टैंक से आपको उड़ा दूंगा।
अरे बच्चे तू मुझे बता, ये तुझे मशीन कहां से मिली?
अरे अंकल मेरे घर पे ऐसी बहुत सारी मशीनें थी, मेरे पापा ने बोला सबको उड़ा दे, तो यहाँ पर मैंने तीन मशीनें तो पहले ही फोड़ दी, अब ये आखिरी बची है।
क्या तीन मशीनें फोड़ दी? अरे यार अगर मुझे मिल जाती तो मैं अपग्रेड हो जाता दुनिया के सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन में। पर गाइस ये मशीन तो मैं कैसे भी करके लेकर आऊंगा। बच्चे तू बता तुझे क्या चाहिए, मैं तुझे इसके बदले लॉलीपॉप दूंगा।
अरे अंकल मैं क्या आपको छोटा सा बच्चा लग रहा हूँ? मुझे कोई लॉलीपॉप नहीं चाहिए।
अबे तू बच्चा ही तो है। अरे लॉलीपॉप नहीं चाहिए तो क्या चाहिए बता?
अंकल अंकल मुझे जो चाहिए आप वो मुझे नहीं दे सकते।
अरे क्यों नहीं दे सकते, बताना क्या चाहिए?
अंकल मुझे एक गर्लफ्रेंड चाहिए।
क्या गर्लफ्रेंड?
हाँ अंकल अगर आप मुझे गर्लफ्रेंड ला कर दोगे तो मैं आपको ये मशीन दूंगा।
अरे अब मैं गर्लफ्रेंड कहां से लेकर आऊंगा? प्लीज मुझे ये मशीन दे दे।
तो फिर हट जाओ, मैं इस मशीन को उड़ाने वाला हूँ अभी के अभी।
रुक जा रुक जा बच्चे, मैं तुझे गर्लफ्रेंड ला कर दूंगा, पर फिर तो मुझे मशीन देगा ना?
हाँ दे दूंगा।
ठीक है मैं तेरे लिए गर्लफ्रेंड लेकर आता हूँ, तो इधर ही रुकियो।
अंकल अगर आप दस मिनट के अंदर नहीं आए तो मैं इसको उड़ा दूँगा।
अरे ठीक है ठीक है। अरे कैसर मुझे दस मिनट के अंदर कैसे भी करके उस बच्चे के लिए गर्लफ्रेंड लानी पड़ेगी। मैं अपनी खुद की गर्लफ्रेंड ग्वेन को तो नहीं बचा पाया, पर इसके लिए मुझे एक गर्लफ्रेंड लानी पड़ेगी। पर मुझे ये समझ नहीं रहा, ये डेजर्ट के बीचों बीच लड़की कहाँ पर मिलेगी, उसको गर्लफ्रेंड बना सकूँ इसकी। अंकल अंकल, आपके पास गर्लफ्रेंड है क्या?
आ, मेरे पास तो नहीं है, पर अगर दिलाओगे तो मना नहीं करूँगा।
अरे मैं कहाँ से दिलाऊं, मैं खुद ढूंढ रहा हूँ। मुझे उस छोटे बच्चे के लिए जल्दी से गर्लफ्रेंड ढूंढनी पड़ेगी, वरना वो उस मशीन को उड़ा देगा। मेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है, जल्दी जल्दी ढूंढना पड़ेगा। अरे यार यहाँ पर तो दूर दूर तक कोई लड़की नहीं है।
अरे अंकल ये क्या कर रहे हो? जल्दी जल्दी मेरी गाड़ी ठीक कर दो। मुझे इंस्टाग्राम के लिए रील बनानी है। अंकल जल्दी जल्दी कर दो।
अरे ये क्या, मुझे यहाँ पर लड़की मिल गई। दीदी दीदी मेरी बात सुनो, मेरे साथ चलो।
अरे मैं तुम्हारे साथ क्यों चलूं? कौन हो तुम?
अरे वहां पर एक छोटा बच्चा है, तुम्हें उसकी गर्लफ्रेंड बनना पड़ेगा, चलो मेरे साथ।
अरे तुम क्या बोल रहे हो? मैं तुम्हारे साथ क्यों चलूंगी? निकल जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारे साथ नहीं चलूंगी। मुझे यहाँ पर रील बनानी है ताकि मैं जल्दी जल्दी फेमस हो सकूं। तुम यहाँ से चले जाओ। हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग?
अरे मैं क्या करूं, ये मेरे साथ ऐसे तो नहीं चलेगी। रुक जाओ, मेरे पास एक आइडिया है। सुनो दीदी, अगर आप मेरे साथ चलोगी तो मैं आपको फेमस कर दूंगा।
क्या? कैसे? तुम मुझे फेमस कैसे करोगी?
अगर आप मेरे साथ चलोगे तो मैं अपने सारे के सारे सब्सक्राइबर को बोलूंगा आप एक आपको फॉलो करने के लिए।
अरे क्या सही में?
हाँ सही में, आप मेरे साथ चलो।
नहीं नहीं नहीं, पहले तुम अपने सारे सब्सक्राइबर्स को बोलो मेरा नाम comment करने के लिए, तभी तो मैं फेमस होंगी।
अच्छा ठीक है, अपना नाम बताओ।
मेरा नाम है पिंकी पैसे वालों की।
क्या पिंकी पैसे वालों की? रुक जाओ, शॉर्ट फॉर्म बोलता हूं। तो गाइस फटाफट से comment कर दो पिंकी, ताकि हम इस लड़की को जल्दी जल्दी फेमस कर पाए और ये हमारे साथ चलेगी उसकी गर्लफ्रेंड बनने। जल्दी जल्दी comment कर दो पिंकी।
हाँ हाँ जल्दी जल्दी comment कर दो पिंकी, मैं तुम्हारे साथ पक्का चलूंगी।
तो गाइस आप सबने सुन लिया है, अगर आप चाहते हो मुझे वो खतरनाक सी मशीन मिल जाए तो मुझे इस लड़की को लेकर जाना पड़ेगा उस बच्चे की गर्लफ्रेंड बनाने। तो उसके लिए आप सबको comment करना पड़ेगा पिंकी। जल्दी जल्दी comment में comment कर दो P I N K Y Pinky, तभी ये मेरे साथ चलेगी। चलो सबने comment कर दिया।
अरे अरे क्यों झूठ बोल रही हो? मैं देख सकती हूँ सबने comment नहीं किया है। सभी को बोलो comment करे फिर ही मैं चलूंगी।
अरे गाइस मुझे लगता है आप सभी ने अभी तक comment नहीं किया, तो जल्दी जल्दी comment कर दो पिंकी पिंकी पिंकी। अब तो सबने comment कर दिया, चलो मेरे साथ।
ओके ओके, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी।
आ जाओ। तो काइजर फाइनली मुझे ये पिंकी यहाँ पर मिल चुकी है, इसको हम लेकर जाने वाले हैं, उस लड़के की गर्लफ्रेंड बनाएंगे ताकि वो उस मशीन को ब्लास्ट ना करे और फिर मैं अपग्रेड हो जाऊंगा। चलो बच्चे, ये देख मैं तेरे लिए गर्लफ्रेंड ले आया।
हेलो बच्चे, कैसे हो तुम?
अरे ये क्या अंकल, आप तो सही में मेरे लिए गर्लफ्रेंड लेके आए। हेलो, मेरा नाम है चिंटू, तुम्हारा नाम क्या
मेरा नाम है पिंकी।
बहुत ही बढ़िया, आज से तुम दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन चुके हो। अब ये मशीन भी मुझे यहाँ पर मिल चुकी है। फाइनली इतनी ज्यादा मेहनत करने के बाद, इस बच्चे की गर्लफ्रेंड बनाने के बाद मुझे यहाँ पर ये मशीन मिल चुकी है। फटाफट से अपग्रेड होते हैं। और गाइस अभी आप देख सकते हो ये मशीन यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है और हम लोग अपग्रेड होने वाले हैं एक और खतरनाक से स्पाइडरमैन में। और गाइस अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक बहुत ही खतरनाक स्पाइडरमैन में। पहले मैं कितना छोटा सा रोबोट था, पर अभी मैं बहुत ही ज्यादा बड़ा यहाँ पर बन चुका हूँ। तो गाइस ये वाला स्पाइडरमैन तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। आपको कैसा लगा फटाफट से comment करके बता दो। मैं तो धीरे धीरे एक खतरनाक स्पाइडरमैन की तरफ जाता जा रहा हूँ, पर गाइस अभी भी मुझे तीन बार और अपग्रेड होना है। मुझे वो मशीन तीन और चाहिए ताकि मैं अपग्रेड हो सकूं दुनिया के सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन में। तो दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन मुझे बनना है, तो आप comment कर दो जल्दी से गॉड स्पाइडरमैन, जल्दी जल्दी गॉड स्पाइडरमैन comment कर दो ताकि मैं दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन बन जाऊं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो। और हम चलते हैं अपग्रेड होने।
बच्चे तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। मैंने सुना है तुम्हें चाहिए ये अपग्रेडिंग वाली मशीन।
हाँ मुझे ये चाहिए, जल्दी से दे दो।
अगर तुम्हें ये मशीन चाहिए तो तुम्हें ये खतरनाक सा चैलेंज करना पड़ेगा। कुछ लोगों के लिए बहुत इजी होता है, कुछ लोगों के लिए बहुत हार्ड। तो इस चैलेंज में तुम्हें एक, दो, तीन, चार, चारों के चारों बॉक्सिंग बैग को मारना पड़ेगा। चारों बॉक्सिंग बैग पर एक पंच मारना है और उसके बाद तुम्हें ये मशीन मिल जाएगी।
क्या सिर्फ चारों बॉक्सिंग बैग पे पंच मारना है? ये तो बहुत इजी है। ये वाली मशीन तो मुझे बहुत ही ज्यादा इजीली मिलने वाली है। अभी जाकर सारे बॉक्सिंग बैग पर पंच मार देता हूँ।
हा हा हा, इस बॉक्सिंग बैग पर पंच मार के मैं तो अपग्रेड होने वाला हूँ। यार अरे क्या हो गया, क्यों परेशान कर रहे हो?
रुक जा हल्क, रुक जा। इस बॉक्सिंग बैग पर पंच मत मारना।
क्यों? मुझे अपग्रेड होना है, मैं इस पर पंच मारूंगा।
अरे तुझे पता नहीं है, अगर एक बार इस बॉक्सिंग बैग पर तूने पंच मार दिया तो तू जिंदगी में कभी भी बर्गर नहीं खा पाएगा।
क्या? ये क्या बोल रहे हो तुम?
हाँ तुझे पता नहीं है क्या, अगर इस बॉक्सिंग बैग पर जो भी पंच मारता है वो जिंदगी भर बर्गर नहीं खा पाता।
क्या ऐसा कैसे हो सकता है? बर्गर तो मुझे चाहिए।
तो तू खुद ही चॉइस कर ले, तुझे बर्गर ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर बॉक्सिंग बैग।
आ, आ, क्या करूं क्या करूं?
ये देख मैंने तेरे लिए एकदम फ्रेश बर्गर भी मंगाया है, कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। डबल चीज, आलू पैटी और साथ में कोल्ड ड्रिंक चाहिए तो कोल्ड ड्रिंक भी मिलेगी। मेरी तरफ से मैं तुझे दस बर्गर दूंगा फ्री में, पर तू ये इस पे नहीं मार सकता।
क्या दस बर्गर? ठीक है ठीक है, मैं ये बर्गर ही खाऊंगा। आम नाम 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 नाम।
और काइजर इसी के साथ हमने हल्क को यहाँ पर बर्गर खिला दिया है और ये बॉक्सिंग बैग हुआ हमारा। फटाफट से इस पर खतरनाक सा पंच मारते हैं। ये रे
बहुत बढ़िया बच्चे, पहला पंच तुमने मार दिया।
अब जाओ दूसरा पंच मारो, फिर तीसरा और चौथा, अगर ये मशीन चाहिए तो।
ये मशीन तो मैं कैसे भी करके लेकर रहूँगा और वो सेकंड पंचिंग बैग पर भी मारने वाले आ रहा हूँ मैं।
वाह, ये पंचिंग बैग मुझे मिल गया। इतने टाइम से मैं इसको ढूंढ रहा था, मैंने इतनी बॉक्सिंग की ट्रेनिंग करी, अब मैं इसको एक खतरनाक पंच मारकर अपग्रेड होने वाला हूँ।
रुक जाओ, तुम इस पंचिंग बैग पर पंच नहीं मार सकते।
क्यों नहीं मार सकता? ये पंचिंग बैग सही मैं अपग्रेड होता जाऊंगा।
अपग्रेड तो तुम हो जाओगे, पर इस पंचिंग बैग पर जो भी पंच करता है उसके दोनों हाथ कट जाते हैं अपने आप।
क्या? ये क्या बोल रहे हो तुम?
तुम्हें पता नहीं है, मेरे मामा के बेटे के भांजा का भाई इस पंचिंग बैग पर पंच मारने आया था और उसने जैसे ही पंच मारा, तुम बिलीव नहीं करोगे क्या हुआ।
क्या हुआ? मुझे बचाओ।
उसके दोनों हाथ कट कर गिर गए। अब ना उसके पास हाथ है ना पैर है।
क्या पैर क्यों नहीं है?
फिर उसने उसके ऊपर लात भी तो मारी थी।
ओह, ये पंचिंग बैग तो बहुत खतरनाक है, मैं इस पर पंच नहीं मारेगा। Bye bye.
और काइजर मेरा प्लान एक और बार यहाँ पर काम कर चुका है। मतलब यहाँ पर दूसरे पंचिंग बैग को भी हम मारकर उस मशीन के और भी पास जाने वाले हैं। आ, ये ले, आ, ये ले। तो काइजर दो पंचिंग बैग तो यहाँ पर मैंने मार दिए। अब बारी तीसरे की। अब देखते हैं कौन सा ऑब्स्टिकल कौन हमारे बीच आने वाला है। एक सेकंड, यहाँ पर तो कोई भी नहीं दिख रहा। कोई तो आओ, पहले वो हल्क आया, फिर वो बॉडी बिल्डर। इस बार कोई क्यों नहीं आ रहा? लगता है इस बार कोई नहीं आने वाला। लगता है मैं सीधा इसके ऊपर मार सकता हूँ। तो फटाफट से मारते हैं थ्री टू वन, ये, ये ले। और गाइस अभी हमने तीनों पंचिंग बैग को यहाँ पर ब्लास्ट कर दिया है। मतलब सिर्फ आखिरी को मारना बाकी है और उसके बाद हम लोग अपग्रेड होने वाले हैं। बहुत ही ज्यादा मजा आएगा।
ओए यार, ये पंचिंग बैग मिल गया, अब मैं इसको मार दूंगा।
रुक जाओ, इसको भी कुछ समझाना पड़ेगा। तुम इस पंचिंग बैग को नहीं मार सकते क्योंकि इस पंचिंग बैग को मारने से।
ओए, मुझे पागल बनाने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है तुम सबको पागल बना बना कर यहाँ तक पहुँच गए हो। तुम मुझे पागल नहीं बना सकते।
अरे ये क्या, इसको तो पता चल चुका है।
मेरी बात सुनो, अगर तुम्हें ये पंचिंग बैग चाहिए तो तुम्हें मुझे रेस में हराना पड़ेगा।
क्या तुम्हें रेस में?
क्या तुम मेरे साथ रेस करना चाहते हो?
ठीक है, मैं तुम्हारे साथ रेस करूंगा और जो भी जीतेगा उसको ये पंचिंग बैग मिलने वाला है।
ओके ओके, क्या तुम तैयार हो रेस करने के लिए?
हाँ मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ।
थ्री टू वन गो।
अरे ये क्या, वो फ्लैश का बच्चा तो बहुत तेज भाग गया, मैं उसको नहीं पकड़ सकता। रुक जाओ, मेरे पास एक आइडिया है, मुझे जल्दी से एक फोन लगाना पड़ेगा। हाँ हेलो, ओके ओके तो गाइस हमारा काम यहाँ पर हो चुका है। वो फ्लैश तो बिल्कुल नहीं बचने वाला।
हा हा हा, मैं ये रेस तो आराम से जीत जाऊँगा, वो तो बहुत ही ज़्यादा पीछे है। सामने फिनिशिंग लाइन भी आ चुकी है। आ रहा हूँ मैं फिनिशिंग लाइन। ये फ्लैश के बच्चे, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा, ये ले।
तो गाइस मुझे जल्दी जल्दी भागना चाहिए। हल्क ने अपना काम यहाँ पर कर दिया होगा और हाँ काम कर दिया है।
स्पाइडरमैन जाओ, तुम्हें कोई नहीं रोकने वाला।
और गाइस मैं यहाँ पर फिनिशिंग लाइन पर पहले पहुँच चुका हूँ। फ्लैश यहाँ पर नहीं पहुँच पाया। फ्लैश ने बोला था जो भी फिनिशिंग लाइन पर पहुंचेगा वही इस पर मारेगा। अब उसने ये तो बोला नहीं था कि चीटिंग करेंगे, तो मैंने हल्क को बोला कि मैं उसको 10 बर्गर और दूँगा, तो वो मान गया और उसने मेरा साथ दे दिया। अब फटाफट से इसके ऊपर पंच करते हैं। 3 2 1 पंच।
बहुत ही बढ़िया बच्चे, तुमने ये चैलेंज पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया। अब ये मशीन हुई तुम्हारी।
तो गाइस चलो फटाफट से वापस से अपग्रेड होते हैं और मैं यहाँ पर फुल स्पीड में अपग्रेड होने वाला हूँ। बहुत ही ज्यादा मजा आएँगे। और गाइस ये क्या आप देख सकते हो, मैं तो अपग्रेड हो चुका हूँ एक और खतरनाक से स्पाइडरमैन में। ये तो सही में बहुत ही खतरनाक है। और एक सेकंड, ये कौन सा बटन है? ओ ये तो बहुत ही खतरनाक रोबोट है सही में। हम ये आप देख सकते हो, मैंने इसके पीछे जो विंग्स है उनकी मदद से यहाँ पर हवा में भी उड़ सकता हूँ। थैंक यू हल्क, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर तू ना होता तो मैं तो ये रेस हार ही जाता।
कोई बात नहीं, मुझे बर्गर भिजवा देना।
हाँ तेरे घर पर आज मैं 50 बर्गर भिजवाऊँगा, क्योंकि तेरी मदद से मैं यहाँ पर इतना बढ़िया स्पाइडरमैन जो बन चुका हूँ। तो गाइस सर ये वाला स्पाइडरमैन सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। आप देख सकते हो ये रोबोट सही में बहुत ही बढ़िया है और ये उड़ भी सकता है। और क्या चाहिए। पर गाइस सर क्या ये स्पाइडरमैन इतना खतरनाक है राइनो से लड़ सकता है? मुझे नहीं लगता। वो राइनो मेरे से बहुत ही ज्यादा बड़ा है और खतरनाक भी। तो हमें ग्वेन को जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा, उसके लिए और भी अपग्रेड होना पड़ेगा। तो फटाफट से चलते हैं, जल्दी जल्दी अपग्रेड होते हैं एक खतरनाक से स्पाइडरमैन रोबोट में, ताकि हम उस राइनो को बता सके हम कितने खतरनाक है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और चलते हैं मशीनें ढूँढने।
और तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। और ये चैलेंज होने वाला है बहुत ही खतरनाक। स्पाइडरमैन, अगर तुम्हें चाहिए ये ट्रॉफी तो तुम्हें इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करना पड़ेगा।
जल्दी बताओ मुझे इस चैलेंज के लिए क्या करना पड़ेगा?
और सबसे पहले जो गाड़ी चाहिए वो ले लो, उसके बाद इस रैंप पर शुरू करना पड़ेगा। यहाँ पर तीन गेट है, तीन में से सिर्फ एक सही है, बाकी तुम्हें नीचे गिरा देंगे सीधा लावा के अंदर। तो तुम्हें लावा में नहीं जाना है, सेफ घर के अंदर जाना है। उसके बाद तुम्हारे पास है ये खतरनाक सा चैलेंज। इन सारी टाइल्स में से तुम्हें अपना रास्ता बनाना पड़ेगा। अगर गलत रास्ते में गए तो सीधा लावा में। उसके बाद भी बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स और खतरनाक खतरनाक चैलेंजेस आने वाले।
सारे के सारे चैलेंजेस को कंप्लीट करते करते तुम्हें जाना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। और अगर तुम फिनिशिंग लाइन पर पहुँच गए तो तुम्हें ये मशीन मिलने वाली है। ओए तो चलो शुरू करते हैं इस खतरनाक से चैलेंज को।
तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो ये चैलेंज हमें पूरा का पूरा बता दिया है और ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो फटाफट से इस गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं। तो इस चैलेंज को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, comment में लिख दो गुड लक स्पाइडरमैन, क्योंकि गाइस ये सारा का सारा चैलेंज लक का ही होने वाला है। अगर हमने गलती से भी गलत रास्ता चूज किया तो हम हार जाएंगे। तो यहाँ पर अभी तीन तीन रास्ते आ चुके हैं, कहां से जाना चाहिए मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। तभी तो आप सबको comment करना पड़ेगा गुड लक स्पाइडरमैन, ताकि मैं जहां से भी जाऊं वो सही रास्ता हो। तो फटाफट से यहां से जाने का ट्राई करते हैं। अपन यहां से जाएंगे धीरे धीरे, मुझे नीचे नहीं गिरना, नीचे नहीं गिरना। और ये क्या, मैं तो यहां पर नीचे नहीं गिरा। और हम लोग इस रोड पर आ चुके हैं। इसका मतलब जो दोनों रेड और व्हाइट थे बॉक्स वो फेक थे। अगर मैं उनके अंदर जाता तो मैं नीचे गिर जाता, पर अभी अपन यहाँ पर बच चुके हैं। पर कैसा ये चैलेंज और भी ज्यादा मुश्किल है। यहाँ पर बहुत सारी फेक टाइल्स है, अगर मैं उनके ऊपर गया तो मैं सीधा नीचे गिर जाऊंगा। तो अभी ये तो बिल्कुल सही है, ये वाली भी सही लग रही है मुझे, ये वाली ट्राई करके देखते हैं। नहीं नहीं नहीं, नहीं मेरा टायर चला गया अंदर, रुक जा, पीछे पीछे पीछे, मुझे यहाँ पे उतर जाना चाहिए, इस गाड़ी को पीछे लाना पड़ेगा। तो गाइस सर गाड़ी तो यहाँ पर पीछे आ चुकी है, पर मेरे पास यहाँ पर एक बढ़िया आइडिया आ चुका है। मैं यहाँ पर गन मार मार कर देख सकता हूँ कि कौन सा असली है कौन सा गलत। अब यहाँ पर ये भी बिल्कुल सही दिख रहा है और ये वाला भी सही दिख रहा है, तो मैं इन सब पर गोली मार देता हूँ ताकि हम कहीं पर भी मरे ना। तो ये यहाँ पर भी सही है और यहाँ वाला भी सही है, वो वाला भी सही लग रहा है। तो अभी अपनी गाड़ी को फटाफट से यहाँ पर लेकर आता हूँ, क्योंकि ये बुलेट्स के मार्क्स यहाँ से गायब हो जा सकते हैं। तो यहाँ से हमने पूरा का पूरा टेस्ट कर लिया, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पर गन मार के हमने टेस्ट कर लिया था, यहाँ पर भी दिक्कत नहीं है, यहाँ पर भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से वापस टेस्ट करना पड़ेगा, यहाँ से गोली मारकर देख लेता हूँ, ये भी बिल्कुल सही निकला। और गाइस यहाँ से जाना है हमें इस तरफ और यहाँ पर कुछ नहीं, और ये वाली भी बिल्कुल सही है, तो इधर चले जाएंगे। फिर इसके बाद इधर गोली मार के देख लेता हूँ और इधर भी गोली मार के। तो गाइस ये तो बहुत ही बढ़िया हमने यहाँ पर दिमाग लगा दिया है, जिसकी मदद से हम ये पूरा का पूरा चैलेंज यहाँ पर जीतने वाले हैं। और अब इधर चल लेते हैं, अब इधर चल लेंगे, अब इधर चल लेंगे, और इधर भी गोलियां काम कर रही है और इधर भी काम कर रही है। और ये क्या, मैंने तो कंप्लीट कर दिया इस खतरनाक से चैलेंज को। तो फटाफट से इसके आगे निकलते हैं, इस मिट्टी में से हमें जाना है। और यहाँ पर कितने सारे पंखे हैं, ये तो मैंने देखा ही नहीं था। ये तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल यहाँ पर होने वाला है। जैसे ये पंखा जाएगा हम यहाँ से जाने की कोशिश करेंगे। वन टू थ्री, एक से तो मैं बच गया। यहाँ पर तो बहुत सारे, मुझे सबसे बचते बचाते जाना पड़ेगा। और ये दूसरे को भी हमने पीछे यहाँ पर छोड़ दिया है, तीसरे को भी पीछे छोड़ दिया। पर यहाँ पर बहुत ही ज्यादा डर मुझे लगने लग, मैं कभी भी यहाँ पर नीचे गिर सकता हूं। तो यहाँ से निकल जाएंगे, यहाँ से भी निकल गया। आखिरी दो बचे, इनमें से निकलना है और ये चैलेंज यहाँ पर कंप्लीट होने वाला है। डन, हमने इसको भी यहाँ पर कंप्लीट कर दिया। तो तीन ऑब्स्टिकल मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिए, पर अभी भी यहाँ पर ये बड़ा सा स्पाइरल आ चुका है, यहाँ से गोल गोल घूमना पड़ेगा।
और ये बढ़िया सा यहाँ पर हमने गोल घुमा लिया, नीचे पूरा का पूरा लावा है, तो अगर मैं गिरा तो हम ग्वेन को तो कभी नहीं बचा पाएंगे, ऊपर से हम भी मर जाएंगे। तो यहाँ पर वापस से गोल घुमा लेंगे आराम से और ये बढ़िया सर्कल हमने काट लिया बिना रुके। अगले वाले पे भी चलते हैं और इसको भी कंप्लीट यहाँ पर कर देंगे। तो गाइस सर ये आखिरी सर्कल हमें यहाँ पर घूमना है और ये भी यहाँ पर कंप्लीट होने वाला है, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर हो चुका है। अब फटाफट से जाएंगे सीधा इस टनल से ऊपर। ये गाड़ी हमारी बहुत ही तेज जाने वाली है। सही बताऊं तो मुझे यहाँ पर कुछ ढंग से दिख भी नहीं रहा, पर कोई बात नहीं, हम फुल स्पीड में जाते जा रहे हैं। पता नहीं हमारी गाड़ी बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर चढ़ती जा रही है। अब हम इसको पूरा का पूरा ऊपर लेकर जाएंगे और इधर से बाहर निकल लेते, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। कहाँ गए सब लोग, बचाओ, कहाँ जा रहा हूं मैं? और ये बढ़िया सी लैंडिंग यहाँ पर हो चुकी है। एक सेकंड, इन स्लाइड्स पर मुझे गाड़ी लेके जानी है क्या? ओके ये करके देखते हैं। अभी हम वाटर स्लाइड पर ये गाड़ी लेकर जा रहे हैं। आज तक ऐसा किसी ने नहीं किया होगा, पर हम यहाँ पर कर रहे हैं। इस गाड़ी को लेते हुए जाएंगे सीधा वाटर स्लाइड से नीचे। बस मुझे यहाँ से ऐसे नहीं मैं बाहर ही निकल जाऊं, मैं आराम आराम से यहाँ पे जाता जाऊंगा। यहाँ पर पंखों से बचते बचाते ये क्या गाड़ी गिर गई? ओ बच गया बच गया। मुझे लगा था मैं यहाँ से सीधा लावा में गिरने वाला हूँ, पर हमने गाड़ी ने यहाँ से कंट्रोल कर लिया है और अपन जाते जा रहे फुल स्पीड में नीचे फिनिशिंग लाइन की तरफ। ये वाटर स्लाइड सही में बहुत ही ज्यादा बड़ी है, तो हमें ढंग से जाना पड़ेगा, नीचे बिल्कुल भी नहीं गिरना है। हमारी यहाँ पर गाड़ी गोल गोल रानी बनकर घूमती घूमती जा रही है और ये वापस से बढ़िया सा जंप, और ये क्या, हम यहाँ पर गिर चुके हैं, पर वापस से वाटर स्लाइड में लैंड भी हो चुके हैं। ये तो बार बार फालतू फालतू में डराते रहते हैं, बार बार वाटर स्लाइड से मैं गिरता जा रहा हूँ। और कैसे अभी अभी मुझे फिनिशिंग लाइन भी अपनी दिख चुकी थी, क्या हम वहां पर पहुंच पाएंगे? मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये सही में बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। फिर से गिर गए। अभी हमारी गाड़ी यहाँ पर पूरी की पूरी उल्टी हो चुकी है। मैं रिवर्स लेकर जा रहा हूं अपनी गाड़ी को, धीरे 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 आराम से लैंडिंग हो चुकी है यहाँ पर। तो गाइस सर हमने आधे से ज्यादा चैलेंज यहाँ पर कंप्लीट कर दिया, चार चार ऑब्स्टेकल्स कंप्लीट कर दिए। अब ये आखिरी कैन के बीच में से निकलते निकलते सीधा फिनिशिंग लाइन पे, और हमारी गाड़ी किधर जा रही है मुझे तो समझ नहीं आ रहा। मुझे बचाओ मुझे बचाओ, फिनिशिंग लाइन पर मैं आ गया। और गाइस इसी के साथ हम लोग यहाँ पर फिनिशिंग लाइन पर आ चुके हैं। बहुत ही ज्यादा मुश्किल चैलेंज था, पर हमने यहाँ पर इस चैलेंज को कंप्लीट कर दिया। मतलब वो मशीन वो मशीन अब हमारी होने वाली है।
ओए बहुत बढ़िया, ये मशीन तुम्हारी हुई, जल्दी से अपग्रेड हो जाओ।
तो गाइस सर फटाफट से इस मशीन के साथ कर जाते हैं और अपग्रेड होते हैं खतरनाक से स्पाइडरमैन में। और गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मैं अपग्रेड हो चुका हूं एक और खतरनाक से स्पाइडरमैन में। ये स्पाइडरमैन रोबोट तो बहुत खतरनाक है। अभी फटाफट से यहाँ से देखो मैं हवा में ऊपर भाग पा रहा हूँ। ये कौन सी पावर्स मुझे यहाँ पर मिल चुकी है, मैं हवा के ऊपर भाग सकता हूँ। आज तक मैं आज तक मैं रोड पर तो नहीं भाग पाया, पर यहाँ पर हवा के ऊपर हम ज़रूर भाग रहे हैं। तो फटाफट से यहाँ पर अभी नीचे उतर जाते हैं और मुझे यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। तो गाइस मैं सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक स्पाइडरमैन यहाँ पर बन चुका हूँ। पर गाइस अभी भी हम राइनो को नहीं हरा सकते। तो गाइस अभी मैं बन चुका हूँ लास्ट सेकंड स्पाइडरमैन, दुनिया का सबसे खतरनाक। पर हमें दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन बनना है, उसके लिए अब हमें कोई मशीन अपग्रेड नहीं कर सकती, क्योंकि मशीन का फाइनल अपग्रेड यही था। इससे ज़्यादा हम अपग्रेड नहीं हो सकते मशीन की मदद से। इसलिए हम यूज़ करने वाले एक और खतरनाक सी मशीन, जिसका नाम है मैजिक मशीन। अभी आपको लेकर चलता हूं। तो गाइस अभी मैं एक खतरनाक सा स्पाइडरमैन बन के आ चुका हूं franklin के घर पे, मतलब मेरे खुद के घर पे मेरा स्पाइडरमैन भी मैं हूं, franklin भी मैं हूं। और अभी हम यहाँ पर ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर बनाने वाले हैं एक ऐसा खतरनाक सा स्पाइडरमैन जो कि होगा बहुत ही ज्यादा पावरफुल और राइनो को हरा सके। चलो फटाफट से ड्राइंग शुरू करते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग इस ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर आ चुके हैं और हमें इस ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर एक खतरनाक सा स्पाइडरमैन बनाना है। तो फटाफट से शुरू करते हैं सबसे पहले स्पाइडरमैन के फेस से। तो फेस तो हमने यहाँ पर बना दिया। अब यहाँ पर हम बाकी की चीजें बनाएंगे जो कि होने वाला है स्पाइडरमैन रोबोट, जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले उसके ऊपर रोबोट की बॉडी बनाएंगे, उसको यहाँ पर अटैच कर देंगे। सबसे पहले बार बार की बॉडी बना दे, फिर अंदर का पूरा का पूरा रोबोट बनाएंगे। अब यहाँ पर इसको ऐसे लेकर जाएंगे, ये ऐसे, ये ऐसे। ये स्पाइडरमैन का रोबोट दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन बनना चाहिए, इसलिए हमें इस पर पूरी मेहनत करके इसको खतरनाक ड्राइंग इसके ऊपर बनानी पड़ेगी। तो फटाफट से यहाँ पर लेकर जाता हूं इसको ऐसे, और ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया बनने वाला है। ये डन। तो गाइस अभी तो ये थोड़ा थोड़ा टॉयलेट की तरह लग रहा है, ये नीचे टॉयलेट ऊपर टीवी, पर ये अभी जब लास्ट में पूरा का पूरा बन जाएगा तब ये बिल्कुल भी टॉयलेट टीवी नहीं लगने वाला। अब यहां से हम लेकर जाएंगे इसका पूरा का पूरा पैर हम बनाने वाले, पूरा रोबोटिक पैर यहाँ पर बनेगा इसका। फटाफट से इसको यहाँ पर ऐसे बना देते हैं और इसकी वायर्स को मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूं। और अब इसके पूरे के पूरे पैर को भी पूरा कंप्लीट कर देते हैं। इसका पैर बिल्कुल एकदम रोबोटिक पैर लगना चाहिए, इसके लिए यहाँ पर ऐसे लेकर जाएंगे, ये बूम बूम बूम, और ये पैर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो एक पैर तो हमारा बन चुका है। अब यहाँ पर हमें दूसरा पैर भी बनाना है, बिल्कुल सेम टू सेम। यहाँ यहाँ पर इसकी वायर हमने लगा दी है और यहाँ से लेकर जाएंगे ऐसे, और इसके इस वाले पैर को भी पूरा का पूरा कंप्लीट कर देते हैं। यहां से लेकर जाएंगे, इसको बंद कर देंगे। अब यहाँ पर पूरा का पूरा रोबोटिक पैर हो जाएगा एकदम तैयार। One two three four, one two three four ten. तो गाइस पैर तो यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। अब बारी थोड़े हाथ की, तो हाथ नहीं इसके मैं इसको वेपन्स देने वाला हूं बहुत खतरनाक वाले। तो यहाँ पर हम इसके वेपन्स बनाने वाले, तो यहाँ पर ऐसे लेकर जाएंगे। इसके वेपन्स बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने चाहिए, इसलिए हमें इसको यहाँ पर ऐसे करना है। और यहाँ पर एक और खतरनाक सा वेपन निकलेगा और फिर यहाँ पर एक और वेपन, फिर ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाला वेपन एक और हमने यहाँ पर लगा दिया। तो गाइस वेपन की तो इसमें कोई कमी होने ही नहीं वाली है। इस स्पाइडरमैन के अंदर बहुत सारे वेपन्स होने वाले, ताकि उस राइनो के बच्चे से हम अपना मस, ताकि उस राइनो के बच्चे से हम अपना बदला पूरा कर पाए। तो इस साइड भी सेम टू सेम खतरनाक खतरनाक वेपन्स यहाँ पर बनने वाले हैं। तो यहाँ पर लेकर जाते हैं, इधर लेके जाएंगे, ये बढ़िया सी मिसाइल लॉन्चर लगा देंगे और इस साइड भी एक बढ़िया सा मिसाइल लॉन्चर और ये कंप्लीट। अब फटाफट से यहाँ पर छोटी मोटी गन बना देते हैं ताकि छोटी छोटी मिसाइल से भी निकलती रहे। तो गाइस हाथ यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब इस हाथ के अंदर थोड़ी सी डिजाइन दे दी जाए ताकि ये वेपन्स लगे और भी ज्यादा खतरनाक। तो फटाफट से यहाँ पर डिजाइन दे देते हैं, वन टू थ्री फोर। इस साइड भी सेम टू सेम डिजाइन हम देने वाले ताकि ये और भी ज्यादा बढ़िया लगने लग जाए हमारे खतरनाक वेपन्स। वन टू थ्री फोर। तो अभी हम फटाफट से लेंगे यहाँ पर और इसके अंदर खतरनाक खतरनाक चीजें बनाने वाले जो कि स्पाइडरमैन के अंदर होने वाली है हमारे खतरनाक से रोबोट के अंदर। तो यहाँ पर भी सेम टू सेम बना लेंगे, सर्कल लेके इधर कर देते हैं। और गाइस अब हमें स्पाइडरमैन का लोगो बनाना है इस चीज के अंदर, तो फटाफट से बनाते हैं स्पाइडरमैन का लोगो। यहाँ पर बनेगा बहुत ही ज्यादा खतरनाक ये बनने वाला जब ये पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो फटाफट से पहले आप स्पाइडर को कंप्लीट कर लेता हूं, फिर यहाँ पर लेके जाएंगे इसके स्पाइडर के पैर। यहाँ पर ये हो गया, ये यहाँ पर हो गया, ये यहाँ पर हो गया। तो आप अभी देख सकते हो स्पाइडर का लोगो भी हमने यहाँ पर बना दिया है। अब यहाँ पर थोड़ी सी और डिजाइनें बना ली जाए हमारे स्पाइडरमैन के लिए, तभी तो ये दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन बन पाएगा। तो यहाँ पर अपन लेके जाएंगे one two three one two three और आप देख सकते हो ये कितना ज्यादा खतरनाक यहाँ पर लगने लग चुका है। जब हम इसके अंदर कलर करेंगे तो ये और भी ज्यादा खतरनाक होने वाला है। अभी थोड़ी बहुत चीजें और बाकी है, उनको ही फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। इसको यहाँ पर ऐसे लेकर जाएंगे, इसको यहाँ पर कर देंगे ऐसे बूम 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 डन। और गाइस इसी के साथ हमारा रोबोट यहाँ पर पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है, इसकी ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है। एक सेकंड, स्पाइडरमैन का स्पाइडरमैन का फेस तो मैं बनाना भूल ही गया, तो यहाँ पर इसको फटाफट से इसकी आंख बना देते हैं। इस साइड भी सेम टू सेम आंख बना देंगे और इसके अंदर एक और आंख, ये हो गया डन। तो गाइस आप देख सकते हो फेस यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब स्पाइडरमैन <coughs> अब स्पाइडरमैन के मास्क में जो लाइनें होती है वो भी हमें यहाँ पर देनी पड़ेगी। One two three one two three one two three और ये यहाँ पर डन हो चुकी है। तो गाइस पूरी की पूरी ड्राइंग हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके अंदर कलर करना बाकी है। तो सबसे पहले हम लेने वाले ब्लू कलर, क्योंकि वही सबसे ज्यादा होने वाला है। तो यहाँ पर पूरा का पूरा ब्लू कलर से हम इसको भरने वाले हैं। इस साइड भी ब्लू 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 ब्लू, पूरा का पूरा ब्लू इसको यहाँ पर करने वाले हैं। इसके पैर भी पूरे के पूरे ब्लू होने वाले हैं और ये डन। और इसके बीच का ये बॉडी पार्ट भी ब्लू होने वाला है और ये भी ब्लू होने वाला है, ये भी ब्लू, ये भी ब्लू, ये ब्लू ब्लू ब्लू।
सेम टू सेम स्पाइडरमैन के सूट का कलर होने वाला है, तो लगभग वो पूरा का पूरा ब्लू ही होता है। तो अभी उसके बाद लेंगे रेड कलर और रेड कलर कर देंगे इधर इधर इधर, और यहाँ पर भी पूरा का पूरा रेड कलर कर देते हैं। ये हो गया done, red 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 red. यहाँ से पूरा का पूरा हमने इसको रेड कर दिया है और ये हमारा सूट यहाँ पर पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसके अंदर कलर भी, मुझे तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। अब इसको फटाफट से रियल लाइफ में लाते हैं, उससे पहले हम इसकी पावर थोड़ी बढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे P O W E R power into thousand, ताकि इसकी पावर हो जाए और भी खतरनाक। और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूं दुनिया के सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन ने, जो कि मैंने खुद अपने हाथों से बनाया। यहाँ पर थोड़ी पुलिस वालों की मदद भी कर दी जाए, चोरों को मार के बैंक रॉबरी करोगे, ये खाओ। तो आप देख सकते हो मैं कितना ज्यादा यहाँ पर खतरनाक हो चुका हूँ और हम जाने वाले हैं राइनो से लड़ने और उसको बताते हैं कि हम कितने ज्यादा खतरनाक हैं और हमें फिर ग्वेन को भी तो बचाना है। ये चलो फटाफट से चलते हैं, राइनो आ रहा हूं मैं। तो गाइस अभी मैं राइनो के पास आया था और आप देख सकते हो ये कितना ज्यादा छोटा लग रहा है मेरे सामने, छोटा सा बच्चा है, ये ले।
अबे स्पाइडरमैन के बच्चे, मैं छोटा हूं तो क्या हुआ, मैंने तेरी ग्वेन को पकड़ के रखा है और मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
तू आजा फिर देखते हैं कौन किसे नहीं छोड़ता।
स्पाइडी, तुम्हें मुझे बचाना ही होगा।
ग्वेन तुम टेंशन मत लो, मैं इस राइनो के बच्चे को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। ये मेरे सामने बहुत ही ज्यादा छोटा यहाँ पर हो चुका है, इस राइनो के बच्चे को हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले। कहाँ गया?
आ रहा हूं मैं तुम्हें खत्म करने। हा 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 हा, ये ले स्पाइडरमैन, पहले तू बहुत ही ज्यादा मोटा था इसलिए मैंने तुझे छोड़ दिया, पर अब अब होगा टक्कर का मुकाबला।
कहां से टक्कर का मुकाबला? तो मेरे सामने इतना छोटा सा बच्चा है, मैं इसको आराम से खत्म कर सकता हूँ।
तू मुझे कभी खत्म नहीं कर पाएगा, ये ले।
एक तो ये बार बार उठा उठा के पटक रहा है, मैं इसको नहीं छोड़ने वाला। आ, ये ले। यहाँ पर अभी एक हेलीकॉप्टर आ चुका है जिसको उठाएंगे हम और इस राइनो के बच्चे के ऊपर मैं पटकने वाला हूँ। कहाँ गया? ये ले। इस राइनो को आज मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। निकल यहाँ से, आज हम इसको खत्म करके रहेंगे। हमें इसको कैसे भी करके खत्म करना है। पहले मैं बहुत ही ज्यादा कमजोर स्पाइडरमैन था इसलिए इसने मुझे मार दिया था और ये ग्वेन को लेकर चला गया, पर इस बार नहीं, इस बार ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला क्योंकि हम भी बन चुके हैं खतरनाक से स्पाइडरमैन। तो जल्दी जल्दी इस राइनो को मारते हैं और इसको खत्म करते हैं और उसको बताते हैं कि स्पाइडरमैन है सबसे खतरनाक। ये ले। तो इसी के साथ राइनो का होता है यहाँ पर चैप्टर क्लोज और स्पाइडरमैन यहाँ पर जीत चुका है। हमारा खतरनाक सा स्पाइडर रोबोट और ये रही ग्वेन, इसको ही फटाफट से बचा लेते हैं।
स्पाइडी, तुमने बचा लिया।
हाँ मैंने तुम्हें बचा लिया। तो गाइस आप देख सकते हो ग्वेन को हमने फाइनली बचा लिया है और मैं दुनिया का सबसे खतरनाक स्पाइडरमैन भी यहाँ पर बन चुका हूँ।
स्पाइडी, मैंने सोचा था जब तुम मुझे बचा लोगे तो मैं तुमसे शादी के लिए तैयार हो जाऊंगी।
क्या सही में? अरे गाइस ये तो बहुत ही खतरनाक हो गया। ग्वेन हमसे शादी के लिए तैयार हो चुकी है, तो मैं तो जा रहा हूँ शादी करने। आप फटाफट से comment करके बताओ कैसी लगी आपको आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और गाइस Instagram और Discord डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।